बच्पन से पिताजी को देखकर मैं भी उनकी तरह एक पहलवान बनना चाहता था मैं लभांशु शर्मा नो सेर्वाज अंगल में 14 साल के पहलवान लभांशु शर्मा ने रगातार नो बच चीते तबी मुझे लगा कि रैसलिंग को मैं अपना करियर बना सकता हूं लभांशु शर्मा ने राज्य वर राष्ट्य सत्की कुष्टी प्रशगिता में अनेक और संपदद जीते हैं और अंतराष्टी कुष्टी प्रशगिता में दो संपदद हासिल हैं राष्ट्य सम्मान पाकर मुझे बड़ा गर्म हैसूस हुआ अब आगे देश के लिए कुछ बड़ा करना था मेरा अगला गोल है ओलम्पिक में गोल्ड मैडल लाना उसके लिए मुझे अपनी सारी हदे पार करनी होगी अब एक साइन्टिफिक तरीका अपनाना ज़रूरी होगा मेरे लिए कुछती खेल नहीं जस्बा है अभी तो बस शुरुवात है